Mesh Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 4 April 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 4 April 2021 के पंचांग के बारे में। मित्रों, आज तिथि है अष्टमी, नक्षत्र है पूर्वाषाढ़ा, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है रविवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छः बज के आठ मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के चालीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे बत्तीस मिनट दो सेकंड का। महीना है चैत्र। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के अंठावन मिनट एम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है पाँच बज के पाँच मिनट पीएम से पाँच बज के पचास मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है पाँच बज के छः मिनट पीएम से छः बज के चालीस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था Aaj ka panchang. मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके दाम्पत्य जीवन, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपका दाम्पत्य जीवन सामान्य होगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन में कोई भी बाहरी इंसान इंटरफेयर करता है, दखल अंदाजी करता है, तो आपको परेशानी का सामना करना होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके कैरियर की बात करें तो कैरियर के दृष्टिकोण से भी आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके कैरियर के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा।
मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके सेहत की बात करें, आपके स्वास्थ्य की बात करें, तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके बॉडी में ऊर्जा का स्तर बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा, जिसके कारण आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यानी कि फोर। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी एवं सुनहरा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको महादेव, भैरव एवं हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं, तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।